सो वेलकम बैक दोस्तों, कैसे हैं आप सभी लोग? अब वेरी गुड इवनिंग। तो आज की जो अपडेट निकली है इसरो की तरफ से, NARL इनका जो डिपार्टमेंट है वहां से। और सबसे अच्छी बात क्या है, यहाँ पे कोई एप्लीकेशन फीस आपको नहीं देनी है, कोई एग्जाम आपका नहीं होगा, जस्ट Direct Interview होगा, परमानेंट जॉब रहेगी और बहुत ऑसम प्रोफाइल पे निकली। और यहाँ पे जो प्रोफाइल है वो दो प्रोफाइल है, दोनों प्रोफाइल कौन सी होने वाली है, क्या क्वालिफिकेशन है, पूरा का पूरा जो प्रोसीजर है डिटेल में डिस्कशन करने वाले हैं। तो यार वीडियो को लाइक कर दीजिए। जो यहाँ पे ओवरव्यू है मैं आपको यहाँ पे क्लियर कर देता हूँ। आपकी एज लिमिट 24 टू 35 रखी गई है और यहाँ पे दो प्रोफाइल पे जॉब निकली है। लास्ट डेट इसकी 29 नवंबर 2021 होने वाली है, तो मेक श्योर यार जल्दी से जल्दी आपको ये एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करना है। और यहाँ पे NARL को अगर मैं डिफाइन करूं तो नेशनल एटमॉस्फेरिक रिसर्च लेबोरेटरी, जो कि इसरो का ही एक डिपार्टमेंट है, वहां पे अपडेट निकली है। डिटेल में डिस्कशन करते हैं, लाइक आप कर चुके होंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं। So welcome back to PSU and government job vacancy result. मैं sachinchauhan आपके लिए लेके आ चुका हूं इसरो की तरफ से recruitment 2021 में दो प्रोफाइल की अपडेट। तो यहाँ पे जो पहली प्रोफाइल है वो आपकी साइंटिफिक इंजीनियर की निकली है। दोनों प्रोफाइल का ऑफिशियल नोटिफिकेशन आपको यहाँ पे डिस्प्ले हो रहे होंगे, आप यहाँ से चीजें क्रॉस चेक भी कर सकते हैं, नहीं तो आप नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है ना, उसे क्लिक करिए, हमारी वेबसाइट पे रीडायरेक्ट हो जाएंगे, वहां पे सारी इंफॉर्मेशन क्रॉस चेक करिए, वहीं से आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर सकते हैं और वहीं से ऑफिशियली वेबसाइट पे जाके अप्लाई भी कर सकते हैं। एप्लीकेशन फीस नहीं है ना, तो मेरा पर्सनली सजेशन यही है आप सभी को यहाँ पे इस जॉब को डेफिनेटली अप्लाई करना चाहिए। पहली प्रोफाइल पे चलते हैं जो कि आपकी निकली है साइंटिफिक एंड इंजीनियरिंग के अंदर, और जहां पे क्लियरली बताया गया है कि छप्पन हजार सौ रुपये आपकी सैलरी होने वाली है प्लस अलाउंसेस। मतलब आप समझ सकते हैं बहुत ऑसम सैलरी है। और अगर यहाँ पे आप इसके लिए अप्लाई करते हो, जस्ट आपकी ग्रेजुएशन कंप्लीट होनी चाहिए। और आपकी ग्रेजुएशन कौन सी फील्ड के अंदर कंप्लीट होनी चाहिए, यहाँ पे कुछ ऑलमोस्ट 8 से 10 पर्टिकुलर स्ट्रीम दे रखी है। अगर आपकी यहाँ पे ग्रेजुएशन या बीटेक इन पर्टिकुलर स्ट्रीम से कंप्लीट है तो definitely you are the perfect and suitable candidate. बस यहाँ पे एक छोटी सी टर्म एंड कंडीशन ये है, आपका मिनिमम परसेंटेज इन्होंने सेट किया हुआ है जो कि है 65%, तो ये आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे आपकी जो पहली क्वालिफिकेशन की स्ट्रीम है वो है आपकी इलेक्ट्रॉनिक्स, कम्युनिकेशन, इंस्ट्रूमेंट, टेलीकम्युनिकेशन, आपका अप्लाइड इलेक्ट्रॉनिक्स हो गया, आपका रेडियो फिजिक्स हो गया, और साथ में आपका इलेक्ट्रिकल कम्युनिकेशन हो गया। मतलब मेजर ऑफ द स्ट्रीम जो है आपकी वो कम्युनिकेशन पे ही डिपेंड करती है, क्योंकि नेशनल एटमॉस्फेरिक रिसर्च लेबोरेटरी की तरफ से ये जॉब निकली है। यहाँ पे क्लियरली इस चीज को टारगेट किया गया है कि आपके पास ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए। अगर आप डिप्लोमा कैंडिडेट है तो I am so sorry, आप यहाँ पे अप्लाई नहीं कर पाएंगे। अब बात करते हैं अपनी सेकंड प्रोफाइल की, जिस प्रोफाइल का नेम है आपका JRF, जो कि बहुत रेपुटेटेड और पॉपुलर प्रोफाइल है, क्योंकि मोस्ट ऑफ द vacancy इस प्रोफाइल पे निकलती रहती हैं। तो Junior Research Fellow के अंदर अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो डेफिनेटली आपकी क्वालिफिकेशन इन दी गई स्ट्रीम्स के अकॉर्डिंग होनी चाहिए और आपका जो सैलरी पैकेज है वो 31 के प्लस अलाउंसेस रहेगा, इकतीस हजार प्लस अलाउंसेस। तो आप समझ सकते हैं अच्छी और एक ऑसम सैलरी आपके यहाँ पे मिल सकती है। और अगर आप इस पर्टिकुलर प्रोफाइल के लिए अप्लाई करते हो JRF के लिए, तो सिलेक्शन के चांसेस ज़्यादा होते हैं, क्योंकि नंबर ऑफ पोस्ट हमेशा इस पर्टिकुलर प्रोफाइल पे ज़्यादा ही निकलती हैं।
तो यहाँ पे बात कर लेते हैं कौन कौन सी स्ट्रीम के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपकी डिग्री कंप्लीट है तो आप फिजिक्स, एटमॉस्फेरिक साइंस वाले, स्पेस फिजिक्स वाले, मेटलर्जी वाले, अप्लाइड केमिस्ट्री वाले यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। एज वेल एज अगर आपकी जियोफिजिक्स कंप्लीट है, अर्थ सिस्टम से आपने यहाँ पे अपनी क्वालिफिकेशन कंप्लीट करी है आप और इससे रेलिवेंट जो भी आपकी क्वालिफिकेशन होती है तो वो सभी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो बहुत जो नैरो नीच वाली स्ट्रीम होती है ना, यहाँ पे बहुत कम कैंडिडेट जाते हैं, तो उनके लिए ये बहुत गोल्डन अपॉर्चुनिटी। अगर आपकी अब यहाँ पे तो ये था बिल्कुल बैचलर डिग्री वाले, अगर आपने डिग्री करी है इंजीनियरिंग के अंदर, मतलब बीटेक वगैरह आपने यहाँ पे कंप्लीट करी है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसमें आपकी स्ट्रीम होनी चाहिए कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, ऑप्टिकल इंजीनियरिंग हो गया। अब यहाँ पे तो ये था बिल्कुल बैचलर डिग्री वाले, अगर आपने डिग्री करी है इंजीनियरिंग के अंदर, मतलब बीटेक वगैरह आपने यहाँ पे कंप्लीट करी है तो भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। उसमें आपकी स्ट्रीम होनी चाहिए कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, ऑप्टिकल इंजीनियरिंग हो गया, इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग आपका हो गया। तो ये सभी क्वालिफिकेशन वाले कैंडिडेट डेफिनेटली यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। जैसे मैंने आपको बताया एप्लीकेशन प्रोसीजर, वो नीचे आपको लिंक मिलेगा, क्लिक करके इनकी ऑफिशियली वेबसाइट पे जाके आपको अप्लाई करना है। सारे लिंक आपको वेबसाइट पे मिल जाएंगे। कोई भी डिफिकल्टी आती है नीचे कमेंट सेक्शन है, हम भी अवेलेबल हैं, आपको सारा यहाँ पे प्रॉब्लम के सोल्यूशन डेफिनेटली मिलेंगे। पर सबसे इंपॉर्टेंट बात है सिलेक्शन प्रोसीजर। क्लियरली स्टार्टिंग में बताया कोई एग्जाम नहीं है, जिस आपका Direct Interview होगा। तो इंटरव्यू के लिए आपको प्रिपरेशन यहाँ पे डेफिनेटली करनी है। और यहाँ पे एक चीज मुझे काफी अच्छी लगी कि अगर इंटरव्यू आपके लोकेशन पे नहीं होता, फॉर एग्जांपल मैं दिल्ली से बिलोंग करता हूँ और जो इंटरव्यू है उसके लिए दिल्ली लोकेशन नहीं है, पहली बात ऐसा हो ही नहीं सकता, दिल्ली ऑलमोस्ट हर जॉब की लोकेशन होती है, इंटरव्यू में तो स्पेशली, एग्जाम सेंटर तो स्पेशली। पर अगर दिल्ली में लोकेशन नहीं है, लोकेशन रही इसकी उत्तराखंड, और मुझे अगर उत्तराखंड ट्रैवल करना पड़ रहा है तो जो भी ट्रैवल का एक्सपेंस आएगा वो सारे एक्सपेंस यहाँ पे आपको कंपनी देगी, इसरो की तरफ से आपको मिलेगा। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। अगर आपको ट्रैवल करना भी पड़ा इंटरव्यू के लिए तो डेफिनेटली आप यहाँ पे जरूर करिएगा, क्योंकि आपका जो फेयर है वो आपको रिफंड हो जाएगा। सो, मुझे पर्सनली लगता है ये विन विन कंडीशन है, क्योंकि कोई एप्लीकेशन फीस नहीं है। अगर लोकेशन इंटरव्यू के लिए लोकेशन स्विच भी करनी पड़ रही है तो आपको फेयर मिल रहा है। तो डेफिनेटली इस जॉब को अप्लाई करिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कितने पर्सन यहाँ पे इंटरेस्टेड है इस जॉब को अप्लाई करने के लिए। मैं sachinchauhan आपसे मिलूंगा एक नेक्स्ट वीडियो में एक नेक्स्ट कंटेंट के साथ। जय हिंद।